नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। SPN9NEWS में आज बातचीत करने वाले हैं kapil sibal के बारे में। जी हाँ, हालांकि 16 मई को ये कहानी हुई, लेकिन आज चर्चा का विषय आज बन गया। वो इसलिए क्योंकि राज्यसभा के लिए जो है उन्हें नियुक्त कर दिया गया है kapil sibal, और कांग्रेस से इस्तीफा दे दिए 16 मई को, लेकिन चर्चा आज हो रही है। इसीलिए आज हम सवाल पूछ रहे हैं कि क्या कहीं कोई गलती तो नहीं की kapil sibal ने, क्या कांग्रेस को धोखा तो नहीं दे दिया, क्या सोनिया गांधी को धोखा तो नहीं दे दिया? क्योंकि जो वो बयान दिया है ना उन्होंने kapil sibal ने, वो बेहद ही हैरान करने वाला है। इसलिए उनके बयानों को समझेंगे कि जो उन्होंने दिया है, और उसके बाद आप दर्शकों को मैं समझाता हूं कि दरअसल उन्होंने इस्तीफा क्यों दिया। kapil sibal कह रहे हैं कि दरअसल आवाज उठाने के लिए ना ये कदम बहुत जरूरी था। यानी कि आजम खान को निकलवाने में भी kapil sibal कहाँ थे, क्योंकि उनका केस भी वही लड़ रहे थे। और आज कांग्रेस जिस तरह से धीरे-धीरे खत्म हो रही है, ये पूरी तरीके से आज kapil sibal ने बता दिया कि क्यों खत्म हो रही है, यानी आवाज उठाया, उठाने नहीं दिया जा रहा है। यही बात हार्दिक पटेल भी कह रहे हैं, क्योंकि कोई सुना नहीं जा रहा। सुनील जाखड़ भी इस्तीफा, तो लगातार इस्तीफा पे इस्तीफा। और इस बात के लिए अगर वाकई में ऐसा है तो यानी कि kapil sibal ने बिल्कुल सही किया, अगर ऐसा नहीं है तो इसका मतलब kapil sibal ने वाकई में धोखे वाला एक काम किया है, जो कहीं ना कहीं सोनिया गांधी या प्रियंका गांधी को लक्ष्य, अ, के लिए हो सकता है। अब इस पर सबसे बड़ी बात जो रहेगी, अ, kapil sibal के इस्तीफा देने के बाद कांग्रेस से राज्यसभा के लिए जो है मनोनीत हो चुके हैं, इन सब में कि आखिर क्या वाकई में सोनिया गांधी का कोई रिएक्शन आएगा, क्या प्रियंका गांधी का कोई रिएक्शन आएगा? क्योंकि अभी तक कांग्रेस के हाई कमान का कुछ कोई भी रिएक्शन नहीं आए हैं। सीडब्ल्यूसी की मीटिंग, चिंतन शिविर में तमाम चीजें हुई, लेकिन kapil sibal को लेकर जो है कोई भी चर्चा नहीं हो रही थी। कोई इंतजार इस बात को सोच भी नहीं सकता था कि क-, kapil sibal इस्तीफा दे सकते हैं। बड़ी खबर थी अ, जो हम सबके सामने आई। तो अब देखते हैं कि आखिर kapil sibal को लेकर अब इस्तीफे के बाद क्या कांग्रेस की तरफ से कोई प्रतिक्रिया आती है या नहीं। फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहें SPN9NEWS। नमस्कार।